हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मैथ्स में मेजरमेंट चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। हमारा ये चैप्टर है 11 एंड हमने लास्ट क्लास में पढ़ी थी कन्वर्जेंस। कन्वर्जेंस किसकी पढ़ी थी? लेंथ यूनिट होती है लेंथ की किलोमीटर्स में, मीटर्स एंड सेंटीमीटर मीटर्स। तो ये आपको कन्वर्जन बताई थी और इसी टाइप से एक्सरसाइज थी इसके ऊपर 11.2। आज नेक्स्ट है मेजरमेंट ऑफ वेट। अब वेट की कन्वर्जन्स पढ़ेंगे हम आज और कैपेसिटी की। तो वेट किसमें अंदर, यूनिट ऑफ मास किसमें वेट होता है यूनिट में, मिलीग्राम्स ग्राम्स के अंदर, किलोग्राम्स ग्राम्स और मिलीग्राम्स। सो मेन इसकी यूनिट्स क्या होती हैं? KG, kilograms, grams and milligrams, MG. So इसमें रिलेशन क्या होता है? किलोग्राम, वन किलोग्राम्स के अंदर कितने ग्राम्स होते हैं? Thousand grams and one gram के अंदर थाउजेंड मिलीग्राम्स। सो ये डिफरेंट काइंड्स ऑफ वेट दे रखे हैं जो हम यूज़ करते हैं फॉर डिफरेंट थिंग्स उनकी वेट करने के लिए। ये टेन के जी का है, फाइव के जी, वन के जी, सो ऐसे अलग अलग वेट्स दिए हुए हैं। अब कन्वर्जन इसमें भी सेम जैसे हमने लेंथ में कन्वर्ट किया था मीटर्स को, और इसमें भी हम ग्राम्स को कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे मेन इसकी थ्री यूनिट्स होती हैं। किलोग्राम्स को जब हम कन्वर्ट करेंगे ग्राम्स में, यानी bigger unit to smaller unit करेंगे तो हम मल्टीप्लाई करेंगे जैसे हम उसमें लेंथ में किया था। तो किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे और ग्राम को कन्वर्ट करने के लिए मिलीग्राम में फिर थाउजेंड से, क्योंकि इन, इनका यहाँ पे आपको रिलेशन बताया था वन किलोग्राम में थाउजेंड ग्राम्स होते हैं। तो यहाँ पे अब किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है, फोर के जी, फोर के जी को करेंगे तो four into thousand, four thousand grams. तो यहाँ पे थ्री के जी टू हंड्रेड ग्राम्स है, तो पहले थ्री के जी को कन्वर्ट करेंगे, three into thousand, three thousand plus जो ग्राम्स है टू हंड्रेड वो प्लस कर देंगे हम उसमें, थ्री थाउजेंड प्लस टू हंड्रेड तो थर्टी टू हंड्रेड ग्राम्स, तो ये आ जाएगा ग्राम्स में। अब ये ग्राम्स को मिलीग्राम्स में करेंगे, सेम हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, बस यूनिट चेंज हो जाएगी, यहाँ ग्राम है तो यहाँ मिलीग्राम्स आ जाएगा एम जी। ठीक है, ये भी सेम सिंपल है। अब इसको स्मॉलर यूनिट को बिगर यूनिट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, हम डिवाइड करते हैं। तो ऐसे ही केजी को ग्राम में करेंगे तो हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, फिर ग्राम को मिलीग्राम से थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पे मिलीग्राम को ग्राम में करना है तो ये एटीन थाउजेंड मिलीग्राम्स है, तो आपको हमें आपको बताया हुआ है थाउजेंड जितनी ज़ीरोज़ होती हैं ये उतने लास्ट की जो नंबर में उतनी रिमाइंडर बचता है और वो ग्राम्स में कन्वर्ट हो जाएगा। मिलीग्राम है एटीन थाउजेंड में ये थ्री ज़ीरोज़ रिमाइंडर हो जाएंगी तो क्या बचेगा एटीन, एटीन ग्राम्स।
नाउ यहाँ पे four two zero four milligrams, four two zero को फोर टू ज़ीरो फाइव को four thousand two hundred five को डिवाइड किया थाउजेंड से, तो थाउजेंड ये टू ज़ीरो फाइव जो है वो रिमाइंडर में जाएगा, ये क्या हो जाएगा मिलीग्राम्स, और फोर फोर क्या हो जाएगा grams, four grams two hundred five milligrams. ऐसी ग्राम्स को केजी में किया कन्वर्ट, तो नाइन्टी नाइन थाउजेंड ग्राम्स इसको केजी में करेंगे तो थाउजेंड से डिवाइड, ये थ्री जीरोस कैंसिल, तो क्या बचा ninety nine, ninety nine K G. अब इसमें नेक्स्ट है six thousand three hundred eighty five grams, फिर अगेन थ्री एट्टी फाइव, तो हम जो ग्राम्स में लिखेंगे इसको थ्री एट्टी फाइव और सिक्स जो बचेगा उसको केजी में, six K G three eighty five gram. यहाँ थ्री जीरोज़ हैं तो उतनी थ्री प्लेसेस से हम रिमाइंडर बचेगा वो। It is important to note, note that the remainder is always in the smaller unit. अभी आपको जो पता है जो रिमाइंडर होता है वो ऑलवेज स्मॉलर यूनिट में लिखा जाता है। अब एक्सरसाइज है इसी पे सेम कन्वर्ट करेंगे, पहले दिया हुआ है केजी को ग्राम में करना है, then milligram ग्राम्स को मिलीग्राम्स में, तो ये तो दोनों आपके क्या है बिगर यूनिट से स्मॉलर यूनिट में कन्वर्ट करना है, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें दोनों में आपको स्मॉलर यूनिट से बिगर यूनिट में कन्वर्ट करना है, तो इसमें डिवाइड होगा। ठीक है, सिंपल एक्सरसाइज ये भी। अब ऐसी कैपेसिटी है, कैपेसिटी किसमें मेजर होती है, लीटर्स में, लीटर्स, मिलीलीटर्स, किलो लीटर्स में। इसमें भी आपको बता रखा वन किलो लीटर है, वन किलो लीटर में कितने थाउजेंड लीटर्स होते हैं और वन लीटर में थाउजेंड मिली लीटर्स। बाकी इसमें है हाफ लीटर, हाफ लीटर क्या हो गया वन बाय टू, यानी half, half litre is five hundred M L. अब वन लीटर में थाउजेंड होते हैं, हाफ में कितने हो जाएंगे फाइव हंड्रेड एम एल। ऐसे क्वार्टर में वन फोर्थ में, वन फोर्थ में इतने टू फिफ्टी मिली लीटर्स है और थ्री फोर्थ यानी थ्री क्वार्टर्स के अंदर सेवन फिफ्टी मिली लीटर्स है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये आपको क्वेश्चंस में आ सकता है कि हाफ लीटर है, क्वार्टर लीटर और थ्री क्वार्टर्स में, थ्री फोर्थ में ये इतने मिलीलीटर्स होते हैं। और ये इसमें आपको अलग-अलग कंटेनर्स दिखा रखे हैं कि कितने कैपेसिटी के, वन लीटर का container five hundred, two fifty, hundred M L, ये फिफ्टी एम एल का। तो इससे मेजर करते हैं। अब कन्वर्जन में भी सेम है, कन्वर्ट करने के लिए बिगर यूनिट को स्मॉलर यूनिट में करना है आपने, किलो लीटर्स को लीटर्स में तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई, then again litre को मिली लीटर में थाउजेंड से मल्टीप्लाई।
सो फर्स्ट में आप किलो लीटर को लीटर में करेंगे, सेम जैसे हमने कन्वर्जन किया हुआ है, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है। ऐसी स्मॉलर को बिगर यूनिट में करना है, मिलीलीटर को लीटर में तो डिवाइड करेंगे थाउजेंड से, लीटर को किलो लीटर्स में करना है तो भी थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। बाकी डिवाइड और मल्टीप्लाई आपको पता है कैसे करना है। और एक ये इसकी एक्सरसाइज ये भी आप करेंगे, कन्वर्ट इनटू मिलीलीटर्स। ये अब इसके एक क्वेश्चन देखते हैं फर्स्ट। अब ये एक फ्रैक्शंस में भी दे रखे हैं, तो फ्रैक्शंस में यानी अभी आपको बताया था eight is to one by four, one by four यानी वन फोर्थ, वन फोर्थ में लीटर्स में कितने मिलीलीटर्स होते हैं, अब इसको मिलीलीटर्स में कन्वर्ट करना है तो वन फोर्थ में टू फिफ्टी एम एल होते हैं। तो हम पहले एट को कन्वर्ट करेंगे, eight into thousand is eight thousand plus one fourth क्या है, वन फोर्थ हो जाएगा two fifty M L, eight thousand plus two fifty M L, तो eight thousand two hundred fifty M L में आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है, जैसे वन हाफ है या थ्री फोर्थ है उतने आपको वो पहले कन्वर्ट करके लिखना है, उसके बाद वो ऐड कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, इसको लीटर्स एंड मिलीलीटर्स में करना है, यानी ये सारे एम एल मिलीलीटर्स में दिए हुए हैं और आपको लीटर्स एंड मिलीलीटर्स में बनाना है, तो इसको डिवाइड करेंगे हम तो थाउजेंड से। तो ये भी एक्सरसाइज सिंपल है, दो क्वेश्चन है इसमें। तो ये कन्वर्जन की एक्सरसाइज पहले आपको दोनों करनी है, 11.3 एंड 11.4। ठीक है, ये अपनी नोटबुक में करेंगे दोनों एक्सरसाइजेज अच्छे से, और ये जो भी आपकी कन्वर्जन है ये ध्यान रखेंगे कि किस में दी गई है। Okay, thank you.